तो कह दिया है कि 2014 में हमें वोट मिला फिर 2017 में मिला यह तीन तेर मार मिला मन्दब जो पुरानी थियरी है एक बार आओ एक बार जाओ वाला उत्तर प्रजेश ने पहले ही नकार दिया है जब पहले ही नकार दिया है तो आप क्यों आगे बढ़ाएगा भारती जनता पार्टी ने अनुभव किया है कि हमें 14 में स्विकार किया फिर काम देखा 17 में स्विकार किया काम देखा 19 में स्विकार किया काम देखा 22 में स्विकार करेंगे उत्तर प्रदेश पे ही वापस आती हूं वहाँ पर जो आप्टिक्स के बात कर रही हूं जो पहले चरण में जो चारी मशीनरी का दुरोप्यों कर रही है कह रहे हैं और उनके साथ है एडी उनके साथ है जुडिशरी उनके साथ है मीडिया तो एक अनिवन प्लेंग ग्राउंड है आप क्या कहेंगे इस बारे में पहली बात है कि ये दो लड़कों वाला खेलतों हमने पहले भी देखा था और इतना अहंकार था कि उन्होंने गुजरात के दो गधे ये शब्द प्रयोग किया था और उत्तरप्रदेशी जनतानूं को हिसाब दिखा दिया और एक बार तो दो लड़के भी थे और एक बुवाजी भी उनके साथ थे फिर भी उनके हाल नहीं बना कि उत्तरप्रदेश इस प्रकार के जोड से अगर किसु को पचीश साल पर मतादिकार मिलता है है माद तुरू मतादिकल लेकिन कोई पिताजी ऐसा घए मेरा यह बेटा है वो 10 साल का है यह बेटा है 15 साल का दोलों 25 के हो गयें उनको चुनाव लड़ने तो लड़ने देखा क्या है तो इस प्रकार मेल-जोर से चलता है emic a परिवारवाद सिर्फ उनकी पर्टी में नहीं आपकी पर्टी भी नहीं विए देश की जनता को में जूटև सामने सत्ते सम्झाना चाहता हूं एक परिवाद से अलेग लोग जनता के बीच में जाए एक परिवार से दो लोग जाए तिन लोग जाए और उनको चुनाव करके भीजे वह एक राजनीति का पहलू है लेकिन दूसरा एक परिवार के लोग ही उस पार्टी के अध्यक्ष बने उस पार्टी के ट्रेजर बने उस पार्टी का पार्लामेंटी बॉर् बेटाएख करें पीता नहीं रहें तो पूत्र करें यह जो विरासर्त और वार्सा बारीज के रूप में चल रहा है कि डाइनेस्ट्री के रूप में चल रहा है कुछ रहा है पहरी नहीं ऐंडिर यह जो बनता है पार्टी प invasive परिवार की बन जाती है और आप देखें हिंदुस्तान की बरबादी कहां से हो रही है जम्मु कश्मी से सुभू करिए दो पार्टिया में रही वहां दोनों परिवार की पार्टिया है अभी तक उसका कोई नया नेता देखाई नहीं आज देश में जो 18-40 साल की उमर के परिवार की पार्टी उत्तरप्रदेश देखिए परिवार की पार्टी जारखंट देखिए परिवार की पार्टी आप तमिल लाण में जाईए परिवार की पार्टी यह परिवार ही पार्टी चलाता है परिवार जो चाहें उनका भड़ा यह लोग तंत्र के लिए बहुत से भाग जाएं यह नहीं चल सकता है और मेरा मत है परिवार वादी पार्टियां लोक तंत्र का सबसे बड़ा दुश्मन है क्योंकि लोक तंत्र के मुल्भुत सिध्धांतों को ही वह न कारता है दूसरा जब परिवार वादी राजनीती चलती है परिवार ही सर्वोपरी होता है परिवार को बचाओ पार्टी बचे अनबचे परिवार को बचाओ देश बचे अनबचे यह जब होता है तब सबसे पहले केजुएल्टी कौन सी होती है परिवार वादी राजनीती में केजुएल्टी कौन सी होती है बेटा जैसा भी होगा लेकिन वही अगला द्यक्ष बनेगा तब सबसे बड़ी के युल्टी टैलेंट की होती है और सार्वजनिक जीवन में जितनी ज्यादा अधिक टैलेंट आए बहुत जरूरी है इसलिए राजनीतिक डलों का लोकतांत्री करण यह बहुत आवशक है